आदतें मायने रखती है। Hobby is a big deal. Hobby is a big deal. यह नोट फटा हुआ है। This note is torn. This note is torn. यहाँ पर टॉर्न का मतलब है फटा हुआ। वो मुझे पथभ्रष्ट करता है। He misleads me. He misleads me. Misleads का मतलब होता है राह से भटकाना या फिर पथभ्रष्ट करना। अब तुम्हारी बारी है। यदि हमें बोलना हो अब तुम्हारी बारी है, इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे now it is your turn. वह खाना बनाना जानती है। She knows how to cook food. She knows how to cook food. तमाशा मत करो। Don't create a scene. Don't create a scene. टाल मटोल मत करो। इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे don't put it off. Don't put it off. लंबे बाल तुम पर अच्छे लगते हैं या लंबे बाल तुम पर जचते हैं, इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे long hair suits you. Long hair suits you. वह तुम्हारा गुलाम नहीं था। He was not your slave. He was not your slave. उसे तुम्हें समझाना चाहिए था। इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे he should have understood you. He should have understood you. इसे दोबारा मत बोलना। Don't utter it again. Don't utter it again. मुझे धमकाओ मत। इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे don't intimidate me. Don't intimidate me.
पिछले वीडियो में मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, तुमने मेरे पैर पर पैर रख दिया है, उसका आंसर है you stepped on my foot. और आज का सवाल है, वो मुझे ताना मारता है। Write your answer in comment box. Guys, video अच्छा लगी तो लाइक करें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा नहीं लगा तो आप वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, इससे हमें एक मोटिवेशन मिलती है और हम इसी तरह की और वीडियोस लेकर आते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye. Thanks for watching, keep learning, keep growing, और ख्याल रखिएगा अपना।